हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने एग्रीकल्चर नॉलेज स्कूल के यूट्यूब चैनल में। आप सोच रहे होंगे कि आज हम कौन सा विषय लेने वाले हैं, तो आज का हमारा महत्वपूर्ण विषय है कवक या फंजाई को कैसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसके मैनेजमेंट पर हम बात करते हैं। इस बात करें हम स्टूडेंट लेवल पे और हम बात करें हमारे किसान भाइयों के लेवल पे, तो दोनों ही तरह से प्रायोगिक है कि फंजाई का आखिरकार कंट्रोल हम कर कैसे सकते हैं। तो फंजाई के कंट्रोल के लिए पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि ये फंजाई रहती कहाँ है, कहाँ से आती है। तो फंजाई की अगर हम बात करते हैं तो यह रहती है हमारे सॉइल में, मृदा में, और मृदा में यह अपने डिफरेंट टाइप के स्पोर्स बनाती है, जैसे ऊ स्पोर है, माइसेलियम है, क्लेमाइडो स्पोर है, स्क्लेरोशियम्स हैं, या और भी अदर इसके पार्ट्स हैं, जो यहाँ से यह अपनी ओवरसीजिंग कंडीशन, ओवरसीजिंग स्टेटस को मेंटेन करती है और यह सॉइल में ही अपनी माइसेलियम को फैलाती रहती है through haustoria and through appressorium. समस्या भी यह है कि फंजाई का खेत में मैनेजमेंट कैसा किया जाए। तो फंजाई का खेत में मैनेजमेंट करने के लिए हमें सॉइल में मैनेजमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि इस सॉइल में ही यह फंजाई है, यहीं से यह रूट में इन्फेक्शन करती है और जैसे ही रूट चोक होती है तो यहाँ से हमारे पौधे में जो रसारोहण की क्रिया है वो बंद हो जाती है और रसारोहण की क्रिया बंद होने से पौधे मुरझा के मर जाते हैं और वो विल्टिंग में कन्वर्ट हो जाते हैं। वैसे ही लीफ पर लीफ स्पॉट के सिम्टम हमें दिखते हैं, पाउडर है तो पाउडर मिल्ड्यू के सिम्टम दिखते हैं, लेकिन ये जो फंजाई है ये हमारी रूट कॉज जो है, इसका परमानेंट जो इलाज होना चाहिए वह ज़मीन में होना चाहिए। तो हमें ज़मीन में पहले इसका मैनेजमेंट करना चाहिए। तो उसके लिए क्या करें, तो इसके लिए हमें ज़रूरी है कि फसल जब हम लगा रहे हैं उसके 10 दिन पहले, या जब फसल 10 दिन भी पहले या 4 दिन पहले, लगाने के 4 दिन पहले या 10 दिन पहले, हमें जो बायो एजेंट है Trichoderma एंड Pseudomonas फ्लोरसेंस, इनका उपयोग करना है। प्रति एकड़ में हमें कम से कम इनका कम से कम 5 से 6 किलो 25 किलो गोबर में मिला लेते हैं और साथ में इसमें 1 से 2 किलो हम गुड़ भी डाल देंगे और इसको मिलाकर किसी छायादार स्थान में 3 से 4 दिन के लिए रख देंगे। उसके बाद इसे हम स्प्रेड कर देते हैं। अब आप यहाँ पर बोलेंगे सर हम केमिकल से इसका ट्रीटमेंट क्यों नहीं कर सकते? देखिए, फंगस की एक क्वालिटी ये होती है कि फंगस जो होता है यह इस प्रकार से ग्रोथ करता है, लाइक इट इज़ माइसेलियम. और यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये तो जब हम केमिकल स्प्रे करते हैं तो माइशेली माइशेलम का जो फंजाई होता है वो यहाँ पर उसकी ग्रोथ को केवल चोक करता है, परंतु पूरी तरह से फंजाई नहीं मरती है। इस वजह से केमिकल कंट्रोल करने के बाद भी बीमारियाँ बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है। लेकिन Pseudomonas और जो Trichoderma है ये आपस में एक बायो एजेंट है या हाइपर पैरासाइट है जो दूसरे ही हार्मफुल फंगस पर ग्रो करते हैं और वहाँ जाकर उसको ख़त्म करते हैं। तो ये ट्रैप बनाते हैं, ट्रैप बनाते हैं तो ट्रैप बनाकर ये पूरी फंजाई को ही नष्ट कर देते हैं, जिससे परमानेंट फंजाई का माइसेलियम ख़त्म हो जाता है। इसलिए यहाँ पर हम बायो एजेंट का उपयोग करते हैं। तो बायो एजेंट का हमें सही तरह से उपयोग करना आना चाहिए। तो हमने दे दिया है भैया, तो हमें क्या करना है, इसको रिपीटेडली देना है। जैसे हमने एक बुआई के समय दे दिया, फिर अगर ड्रिप इरिगेशन है या या तो फिर आपका जो चैनल है वहाँ पर भी Trichoderma या Pseudomonas की मात्रा को लगातार देते रहना है, क्योंकि आप केमिकल कंट्रोल कर रहे हैं तो उससे परमानेंट ख़त्म नहीं होता है। इसके लिए हमें बायो एजेंट पे ही जाना पड़ता है और ये प्रैक्टिकल रिजल्ट भी कई किसानों को मिले हैं और कई छात्रों का भी यही एक मत है कि हम सिस्टमिक जैसे लाइक कार्बनडाजाइम, बायोस्टिन इसका यूज़ करें, लेकिन इस पर इफेक्टिव रिजल्ट नहीं आते हैं। अगर आपके डिसीज़ वेरी सीरियसली है तब जाके हम इसका उपयोग करते हैं। अदर सेंस में अगर हम बात करते हैं, अगर आपको खड़ी फसल में अगर फंगस का आपको अगर सिम्टम्स दिखते हैं तो उस स्थिति में भी हम इन्हीं का स्प्रे हम नेपसेक नेपसेक स्प्रेयर से भी करवा सकते हैं, जिसमें इसकी जो मात्रा रहती है वह लगभग हम लगभग लगभग हम 10 ग्राम से 20 ग्राम डालते हैं और वह काम हो जाता है। तो इस तरह से हम फंजाई का कंट्रोल कर सकते हैं। Thank you for watching agriculture knowledge.